इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष Jai Ram Thakur. स्पेशल सेशन संसद का बुलाया गया और महिला आरक्षण बिल लंबे समय से प्रधानमंत्री की सोच थी, अब संसद में पेश करने का समय आ गया।
ये मैं समझता हूँ ये बड़ी गर्व की बात है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश की 50 प्रतिशत आबादी जो महिलाओं की है, महिला सशक्तिकरण की, महिलाओं को प्रोत्साहित करने के लिए, महिलाओं में नेतृत्व खड़ा करने के लिए, महिलाएं हर क्षेत्र में आगे काम कर रही हैं, ऐसे में उनके लिए आरक्षण की व्यवस्था होनी चाहिए और आगे बढ़ने के लिए। उस दृष्टि से बातें तो बहुत होती रही, लेकिन कोई हिम्मत नहीं जुटा पाया। ये काम नरेंद्र मोदी जी ही कर सकते थे। पिछले कल कैबिनेट में उन्होंने एजेंडा ला करके महिला आरक्षण तैंतीस प्रतिशत हो, उसका पारण किया कैबिनेट में। और जो मुझे जानकारी है, कल लोकसभा में, राज्यसभा में आने के बाद इसका ये बिल पारित होगा और एक ऐतिहासिक निर्णय होगा। नई संसद का पहला बिल महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण के साथ, और इसके लिए महिलाओं को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं।
हिमाचल की बात करें, विधानसभा का सत्र जारी है और आज सुबह संस्थानों के मुद्दे के ऊपर आपका रिप्लाई भी आया, मुख्यमंत्री जी का भी उसमें सवाल आया। अब क्या ऑब्जेक्शन आपको लग रहा है? अब सरकार ने संस्थान बंद किए, अब दोबारा से खोलने की आप बात कर रहे हैं, क्या पूरा ऑब्जेक्शन इस पूरे इशू?
देखिए, जो काम जल्दबाजी में किया जाता है, बिना सोचे समझे किया जाता है, उसे नुकसान होता है। इस बात को मुख्यमंत्री को समझना चाहिए। हमने कोई संस्थान खोले थे दिमाग को अप्लाई करके, जनहित में, जनता की मांग पर, जनप्रतिनिधियों की मांग पर खोले थे, और वो संस्थान चले हुए संस्थान बंद करना ये कतई भी उचित नहीं है। हम पहले दिन से इस बात को कह रहे हैं, लेकिन इनको जिद है अपनी जिद पर। और जो आपको बताऊं मैं, जिद इस प्रकार की होती है जो हमेशा नुकसानदायक होती है। और इसमें अपने ही क्षेत्र के इनके विधायक, अपने ही पार्टी के विधायक अब आवाज उठाने लग पड़े हैं। और मेरे आज प्रश्न का जो प्रश्न तो किसी और विधायक का था, किसी उसमें मैंने सप्लीमेंट्री पूछी, मैंने कहा हमने खोले हुए संस्थान आपने बंद कर दिए और उसके बाद उन्हीं स्थानों पर जाकर के आपसे जब मांग कर रहे हैं, आप उनकी घोषणा कर रहे हैं, उसी रूप में घोषणा कर रहे हैं। पालमपुर में बीडीओ का ऑफिस खोला था, बंद कर दिया था, डिनोटिफाई कर दिया था, और आप होली पर गए, वहां पर आपने घोषणा कर दी क्योंकि विधायक ने आपके कहा कि यहां खुलना चाहिए। आप बद्दी गए, बद्दी में एसडीएम का दफ्तर खोला था, बीडीओ का दफ्तर खोला था, वहां बंद कर दिया, विधायक ने कहा कि खुलना चाहिए, फिर आपने घोषणा कर दी। ये क्या तमाशा है? कभी भी मुख्यमंत्री ऐसी छोटी बातों पर नहीं जाते। मुख्यमंत्री प्रदेश का मुखिया होता है और ऐसे निर्णय करने से कभी बड़ा नहीं होता आदमी, बड़ा बनने की कोशिश करनी चाहिए। और मैं उनको ये सलाह देता हूं कि कम से कम इतिहास को देखिए, पूरे देश की व्यवस्था को देखिए। कोई कैबिनेट में कोई निर्णय होता है उसमें अप्रूवल हो जाती है। हाँ, किसी के खिलाफ कोई निर्णय किया है, द्वेष के साथ हमने निर्णय किया है। हमने जो निर्णय किया प्रदेश के हित में किया, प्रदेश के विकास के लिए, प्रदेश को आगे ले जाने के लिए। और जो निर्णय इन्होंने किए हैं, एक हजार पचास संस्थान इन्होंने Himachal Pradesh में डिनोटिफाई किए हैं, प्रदेश को दस साल पीछे कर दिया। एक तरफ से आपदा और ऊपर से कांग्रेस की सरकार, ये भी आपदा से कम नहीं एक तरह से, मैं ये कहना चाहता हूं।
बेरोजगार आज विधानसभा के बाहर बैठे हैं धरने पर, इसके अलावा जिला परिषद कैडर के कर्मचारी भी आए हैं, अब वो भी लगातार सरकार से मांग कर रहे हैं। आपका प्रोटेस्ट भी 25 को है, क्या इश्यूज प्रोटेस्ट के रहने वाले हैं?
देखिए, हमने तो इस बात को लेकर बड़ा स्पष्ट किया कि ये नौ महीने का कार्यकाल अत्यंत निराशाजनक रहा है। बदले की भावना से काम करने की इनकी मानसिकता उससे बाहर नहीं निकल पाए। हमने सोचा था कि चलो एक महीने दो महीने तक ये इस तरह का रहेगा, लेकिन वो दस महीने के बाद भी, नौ, नौ महीने बीतने के बावजूद भी वो दौर अभी तक चला हुआ है। अभी तक संस्थान बंद कर रहे हैं, मंडी की यूनिवर्सिटी को बंद करने के की इनकी जहमत हो रही थी, लेकिन किसी कारण से उसको बंद नहीं कर पाए। और ऐसे में लोग इनसे पूछ रहे हैं कि आपने ठग करके, झूठ बोल करके, गुमराह करके सरकार तो बना ली, लेकिन लंबे समय तक चला नहीं पाएंगे इसको। और इसके साथ साथ में Himachal Pradesh में बेरोजगारों को कहा था कि हम नौकरियां देंगे, पांच लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी देंगे, दस हजार से ज्यादा कर्मचारी इन्होंने सड़कों पर जो आउटसोर्स पर लगे थे, सड़कों पर उन, उनको छोड़ दिया, यानी कि नौकरी से निकाल दिया। और यहां तक के कोविड के दौर में जो आउटसोर्स में कर्मचारी लगे थे, स्टाफ नर्सें थी, वार्ड बॉयज थे, और उसके बाद बहुत सारे और कैटेगरी के थे, सफाई कर्मचारी के इसमें लगाए थे हमने। जब परिवार के सदस्य उस मरीज के पास वार्ड में जाने के लिए तैयार नहीं थे, उन्हीं बच्चों ने वहां पर उनको रोटी खिलाई, उन्हीं बच्चों ने दवाई खिलाई, उन्हीं बच्चों ने वहां पर अपनी जिंदगी को जोखिम में डाल करके उनको बिस्तर पर जो है लिटाया, जिसको जो मदद कर सकते थे वो मदद की। आज उनको वहां से निकाल करके सड़कों पर जो है वो चलने के लिए खड़ा होने के लिए विवश कर दिया। तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है ये परिस्थिति। और इन तमाम मुद्दों के खिलाफ, इन तमाम मुद्दों के खिलाफ हम पच्चीस तारीख को विधानसभा का घेराव करेंगे। ये हमारी पार्टी का निर्णय है।
और नेता प्रतिपक्ष Jai Ram Thakur इस वक्त हमारे साथ थे और महिला आरक्षण बिल को ऐतिहासिक बता रहे हैं। महिलाओं को आगे बढ़ने में इसमें सहायता मिलेगी, देश में भी और प्रदेश में भी। वीडियो जर्नलिस्ट दीपक के साथ राजेंद्र शर्मा, News18 Himachal.